आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार तो इस प्रश्न में दिया है एक कॉमा एक माइनस एक कॉमा पाँच, सात कॉमा नौ और नौ कॉमा पाँच बिंदुओं को मिलाने पर बना चतुर्भुज है, ठीक है? बना चतुर्भुज कैसा है हमको बताना है, ठीक है? तो यहाँ पे हम क्या बोल सकते हैं, हमारे पास सबसे पहले हमको एक सूत्र पता होना चाहिए, दूरी सूत्र क्या होता है ये हमको देखना पड़ेगा, ठीक है? तो यहाँ पे कितना हो जाएगा X one Y one X one Y one तथा एक्स टू वाई टू, देखो एक्स वन वाई वन तथा एक्स टू वाई टू के मध्य दूरी जो है वो किसके बराबर होती है, रूट के अंदर एक्स दो माइनस एक्स एक्स एक का होल स्क्वायर प्लस वाई दो माइनस वाई एक का होल स्क्वायर, ठीक है। तो इसके बराबर होता है दूरी सूत्र, ठीक है। तो इसका हम यहाँ पे उपयोग करेंगे। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, ए तो हमने ले लिया वन कॉमा वन, बी जो है वो माइनस वन कॉमा फाइव, और सी जो है वो सेवन कॉमा नाइन, एंड डी जो है उसको हमने मान लिया कि वो क्या है नाइन कॉमा फाइव वाला डी डिनोट कर दिया, उसको डी से बता दिया, ठीक है। तो यहाँ से अब हम क्या कर सकते हैं, सबसे पहले यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, ए बी ए बी ज्ञात कर सकते हैं, ठीक है। तो ए बी जो है वो कितना हो जाएगा, माइनस एक माइनस एक प्लस पाँच माइनस एक की घात दो, ठीक है, कितना हो जाएगा, देखो दो दूनी चार प्लस चार चौक सोलह, ठीक है, कितना हो जाएगा यहाँ से रूट का बीस, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा रूट बीस मतलब दो रूट पाँच इकाई, ठीक है, ये आ गया हमारे पास। इसके बाद में बी सी जो है वो कितना आ जाएगा, बी सी आ जाएगा हमारे पास में सात माइनस माइनस प्लस एक, ठीक है, तो यहाँ पे सात प्लस एक की घात दो, ठीक है, नौ माइनस पाँच, यहाँ पे कितना हो जाएगा नौ माइनस पाँच की घात दो, ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा नौ माइनस पाँच की घात दो, यहाँ पे देखना सात प्लस एक आठ, आठ का स्क्वायर कितना हो जाएगा चौंसठ प्लस यहाँ पे चार का स्क्वायर कितना हो जाएगा, देखो नौ माइनस छः कितना हो गया, ये हो गया सोलह, ठीक है, तो कितना हो जाएगा रूट का अस्सी, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा ये चार रूट पाँच इकाई, ठीक है, ये चीज़ समझ में आ गई। तो अब इसके बाद में यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, सी डी ज्ञात कर सकते हैं, ठीक है। सी डी कितना आ जाएगा, नौ माइनस सात की घात दो प्लस पाँच माइनस नौ की घात दो, ये किसके बराबर आ जाएगा, ये हो जाएगा दो दूनी चार प्लस सोलह बराबर कितना आ गया यहाँ से रूट के अंदर बीस आ गया, ठीक है। तो ये कितना आ गया दो रूट पाँच इकाई, ये चीज़ समझ में आ गई। अब इसी के साथ हम क्या बोल सकते हैं, यहाँ पे हम निकाल सकते हैं, यहाँ पे ए ए डी निकाल सकते हैं, ठीक है। ए बी सी डी है तो हम ए डी, तो ए डी जो है वो कितना हो जाएगा, यहाँ से ए डी कितना हो जाएगा, देखो ए ए की दूरी निकालनी है डी से, ठीक है, तो नौ माइनस एक आठ, तो आठ का कितना हो गया चौंसठ प्लस चार चौक सोलह, ये कितना हो जाएगा हमारे पास में।
ये कितना हो जाएगा हमारे पास में आ जाएगा अस्सी, ठीक है। तो अस्सी की जगह कितना आ जाएगा, चार रूट पाँच, ठीक है, इकाई आ गया। इसके बाद यहाँ से हम बोल सकते हैं आमने सामने की भुजाएं क्या है, समान है। आमने सामने, आमने सामने की भुजाएं, भुजाएं समान है, अतः हम क्या बोल सकते हैं, या तो ये समांतर चतुर्भुज होगा, समांतर चतुर्भुज होगा, ठीक है, या फिर क्या होगा, आयत होगा, ठीक है। अब इसका पता कैसे लगाएंगे, अगर विकर्ण ज्ञात कर ले, विकर्णों की लंबाइयां अगर अलग अलग आई तो हम क्या बोलेंगे कि ये क्या है, ये हमारे पास में क्या है, अगर विकर्णों की लंबाइयां अलग अलग आई तब तो ये क्या है, समांतर चतुर्भुज है, और विक, विकर्णों की लंबाइयां बराबर आई तो इसका मतलब कितना हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा, ये आयत हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से हम क्या बोल सकते हैं, ए सी आ गया, ठीक है। तो ए सी कितना आ जाएगा रूट के अंदर, ए सी यानी कि सात माइनस एक का की घात दो, सात माइनस एक की घात दो, और यहाँ से कितना हो जाएगा नौ माइनस एक की घात दो प्लस नौ माइनस एक की घात दो, ये किसके बराबर हो जाएगा, सात माइनस एक छः छः छत्तीस प्लस आठ ट्वेंटी चौंसठ, तो कितना हो गया ये सौ हो गया, तो दस इकाई आ गया। इसके बाद में यहाँ से हम ए सी के बाद में क्या निकाल सकते हैं, बी डी निकाल सकते हैं, ठीक है। बी डी दूसरा विकर्ण हो जाएगा, ठीक है। तो अब बी डी दूसरा विकर्ण आ गया तो बी डी में कितना हो जाएगा, नौ प्लस एक दस, ठीक है। तो नौ प्लस एक यहाँ पे दस का स्क्वायर हो जाएगा और कितना हो जाएगा पाँच माइनस पाँच, ठीक है। तो यानी कि जीरो की घात दो, यहाँ पे कितना हो गया दस इकाई आ गया। तो दोनों विकर्ण बराबर हैं तो इसका मतलब ये क्या हो जाएगा, आयत हो जाएगा। अतः यह क्या हो गया, आयत हो जाएगा। ये हमारे पास में कंफर्म हो गया, आयत इसका उत्तर आ जाएगा। तो आयत यानी कि तीसरा विकल्प सत्य हो जाएगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।